Welcome buddies, if you remember Narzo 20 एक डिसेंट बजट कैटेगरी वाला स्मार्टफोन था 2020 के अंदर, जहां पे बेसिक्स पे ज्यादातर फोकस किया गया था अफोर्डेबल प्राइस रेंज में अवेलेबल करवाने के लिए। Now in 2021 Realme has reached much needed update Narzo 30। हालांकि प्राइसिंग वगैरह थोड़ी सी ज्यादा है, चार चौसठ वाला वेरिएंट आपको कुछ साढ़े बारह हजार रुपए में मिल रहा था, लेकिन यहाँ पे लास्ट जनरेशन के कंपेयर में अच्छे खासी चीजें देखने को मिल रही थी, स्पेशली परफॉर्मेंस टॉप क्लास मिल रहा था। अब Realme ने अपना realme Narzo 30 5G smartphone भी लॉन्च कर दिया है, which offers 5G connectivity, a better processor, 90 hertz refresh rate display, massive battery in a slimmer package. अब यदि आप लोगों को याद होगा, पोको ने भी अपना एक 5G smartphone launch किया बजट कैटेगरी में कुछ दिनों पहले, which is Poco M3 Pro 5G। Exact similar specification मिल जाते हैं, एग्जैक्ट सिमिलर प्राइसिंग है। दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा स्मार्टफोन को लेना समझदारी होगी, फायदे का सौदा होगा। Let's compare this two interesting smartphone. लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए वीडियो पे आगे बढ़ते हैं। You are watching YouTube channel Tech Explainer. चलिए जानते हैं कुछ बढ़िया। डिजाइन वाइज से दोनों ही स्मार्टफोन काफी सही रहे, लेकिन भाई सबसे स्लिम डिवाइस दे रखा है Realme ने। Talk about Realme Narzo 30 5G, back panel पे रिफ्लेक्टिव ऑफ सेंटर स्ट्रिप दिखाई देगी कैमरास के नीचे से। रेक्टेंगुलर कैमरा मॉडल के अंदर तीन कैमरास की हाउसिंग रहेगी, नार्जो की ब्रांडिंग मिलेगी नीचे तरफ और फ्रंट पे top left corner punch hole cutout नजर आएगा। बेजल्स नहीं है उतने, लेकिन चिन एवरेज मिलेगी। Poco M3 Pro 5G के केस में भी रेक्टेंगुलर शेप्ड कैमरा मॉडल पे तीन कैमरास रहेंगे। स्विच ब्लेड डिजाइन मिल जाने वाला है आपको, नीचे पोको की ब्रांडिंग रहेगी, फ्रंट पैनल पे सेंटर पंच होल कटआउट नजर आएगा। चिन उतने ज्यादा नहीं है, बेजल्स ना के बराबर है। बिल्ड क्वालिटी की बात कर लेते हैं दोस्तों, दोनों ही स्मार्टफोन अपनी प्लास्टिक बिल्ड के साथ में आते हैं, which is not surprising factor because दोनों ही स्मार्टफोन मिड रेंज कैटेगरी में आते हैं। 3.5 mm का जैक एंड कार्ड स्लॉट, जो कि हमारी दो मूलभूत आवश्यकताएं है अगर हम लोग फोन परचेस करते हैं तो आपको यहाँ पे प्रोवाइड किए जा रहे हैं। हालांकि दोनों ही स्मार्टफोन में सिंगल लीनियर स्पीकर्स अवेलेबल करवाए गए हैं। डिस्प्ले की बात करें दोस्तों तो दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको 6.5 इंचेस की full H D plus I P S L C D display मिलती है, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, 20:9 का एस्पेक्ट रेशो है और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन मिल जाता है। 405 ppi density available करवाई जा रही है। डिस्प्ले में दोनों ही स्मार्टफोन ऑलमोस्ट सेम है in terms of display resolution, display quality, display size, aspect ratio, refresh rate and many more. लेकिन यदि आप लोगों ने नोटिस किया होगा तो भाई यदि आप आउटडोर कंडीशन में जाते हो तो आपको Realme Narzo 30 5G maximum peak brightness 600 nit की प्रोवाइड कर रहा है। वही Poco M3 Pro 5G आपको 500 नीट की पीक ब्राइटनेस प्रोवाइड करता है आउटडोर कंडीशन में। मैं जानता हूँ ये उतना भी बड़ा फॉर्म फैक्टर नहीं है, लेकिन यदि आप फोन लेने जा रहे हो, अपने पैसा खर्च कर रहे हो, तो भाई ये सब चीजें देखनी पड़ती है। बाकी दोनों की डिस्प्ले काफी वाइब्रेंट है, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट अवेलेबल करवाया जा रहा है, मतलब आपका गेमिंग वाला एक्सपीरियंस काफी अच्छा रहेगा। प्रोसेसर की बात करते हैं दोस्तों, दोनों ही स्मार्टफोन में आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 700 5G वाला एसओसी मिलता है, जो कि 7 नैनोमीटर प्रोसेस पे बना है। 2.2 गीगाहर्ट्ज की मैक्सिमम सीपीयू फ्रीक्वेंसी प्रोवाइड करता है। माली G57 MC2 वाला जीपीयू मिल जाता है। बस डिफरेंस दोनों में इतना सा है कि Narzo 30 Pro 5G आपको एंड्रॉइड 11 के साथ में Realme UI 2.0 provide करता है और Poco M3 Pro 5G Android 11 के साथ में MIUI 12 provide करता है। अब देखो यहाँ पे आपको हार्डवेयर के सेक्टर में दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर सेम चिपसेट थमा दिया गया है, Dimensity 700, which is very similar to Dimensity 800U except for its lower clocked CPU and slightly slower GPU. Cortex A76 वाले दो कोर मिलते, कोर्टेक्स A55 वाले छह कोर प्रोवाइड किए जा रहे हैं और 2.2 गीगाहर्ट्ज की मैक्सिमम सीपीयू फ्रीक्वेंसी प्रोवाइड की जा रही है। 7 नैनोमीटर प्रोसेस पे बना है, मतलब पावर एफिशिएंसी भी अच्छी खासी मिल जाएगी। माली G57 MC2 वाला दो कोर जीपीयू आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, जो कि बजट गेमिंग के लिए काफी सूटेबल है, अच्छी खासी गेमिंग आपको करवा के देगा बजट कैटेगरी के अंदर। सीपीयू जीपीयू को लेकर दोनों स्मार्टफोन में कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। बात कर लेते सॉफ्टवेयर की, जो कि आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है भाई। देखो यहाँ पे एंड्रॉइड 11 दोनों के अंदर प्रोवाइड किया जा रहा है, लेकिन Realme UI 2.0 आपको Realme Narzo 30 के अंदर मिल रहा है और MIUI 12 आपको Poco M3 Pro 5G के अंदर मिल रहा है। अब MIUI 12 की जहां तक बात करूं मैं, तो यहाँ पे आपको ब्लॉटवेयर वगैरह मिलते हैं, लेकिन वहां पे आप उसको अनइंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन जो स्पैमी नोटिफिकेशन होते हैं ना, वो टाइम के साथ साथ बढ़ते चले जाते हैं, जो कि आपको इरिटेट करने के लिए काफी है। Realme UI 2.0 के अंदर भी ब्लॉटवेयर मिलते हैं, लेकिन वहां पे आप उसको अनइंस्टॉल कर सकते हो। और जो ब्लॉटवेयर वगैरह मिलते हैं वो आपके लिए यूजफुल भी होती है, जैसे कि फेसबुक हो गया, अमेजोन हो गया, ये सब चीजें तो आपके लिए यूजफुल है ही, आपके फोन में तो होना ही चाहिए, तो ये चीजें मिल जाती है। बाकी जो स्पैमी नोटिफिकेशंस है वो काफी कम देखने को मिलते हैं या फिर नहीं भी मिलते। तो मेरे हिसाब से मैं बोलूंगा कि यदि आपको एक क्लीन इंटरफेस चाहिए तो उसके लिए Realme UI 2.0 sufficient है, इसलिए मैं इसको ऑक्सीजन OS के बाद में सबसे बेस्ट यूजर इंटरफेस मानता हूं। UFS 2.2 and LPDDR4X RAM का सपोर्ट आपको दोनों ही स्मार्टफोन में प्रोवाइड किया जा रहा है और दोनों ही स्मार्टफोन में आपको side mounted fingerprint sensor provide किए जाते हैं। कैमरास की बात करते हैं दोस्तों, Narzo 30 5G के अंदर 48 MP का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है और 16 MP की सेल्फी मिल जाती है। Poco M3 Pro 5G की बात करूं, यहाँ पे आपको 48 MP का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है और 8 MP की सेल्फी प्रोवाइड की जा रही है। अब यहाँ देखो आपको कैमरास के अंदर आपको same triple camera setup provide कर दिया गया। 48 MP का मेन सेंसर है, 2 MP का माइक्रो सेंसर है और 2 MP का डेप्थ सेंसर प्रोवाइड किया जा रहा है। हालांकि अल्ट्रावाइड सेंसर प्रोवाइड कर दिया होता तो बात कुछ और ही बन जाती, बट it's okay. Selfies को लेकर के आपको यहाँ पे नजर आएगा डिफरेंस। 16 MP की सेल्फी के साथ में Narzo 30 5G lead करेगा, over Poco M3 Pro 5G, because वहाँ पर आपको 8 MP की सेल्फी प्रोवाइड की जा रही है। बाकी कैमरास को लेकर के कोई भी डिफरेंस आपको नजर नहीं आएगा। दोनों ही स्मार्टफोन के रियर और फ्रंट कैमरा से आप 1080p videos 30 FPS पर रिकॉर्ड कर सकते हो। बैटरी की बात करें दोस्तों, दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर 5000 मिलीएम्पियर आवर वाली बैटरी मिलती है और 18 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। ओ माय गुडनेस, इधर भी सब कुछ सेम है भाई, बैटरी को लेके नो कमेंट्स, दोनों ही अच्छे हैं। आप लुक बडीज, कंक्लूजन पे आ गए हम लोग। यहाँ पे मैं दोनों स्मार्टफोन में से आपको कोई एक ही स्मार्टफोन रिकमेंड करने वाला हूँ। Narzo 30 5G के साथ में आपको आउटडोर कंडीशन में मैक्सिमम ब्राइटनेस प्रोवाइड की जा रही है, वाइब्रेंट डिस्प्ले मिल जाती है आउटडोर कंडीशंस में। इवन सॉफ्टवेयर वाइज भी Realme UI 2.0 मुझे बेस्ट लगा in terms of spamming notifications. Cameras के मामले में भी ये लीड कर रहा है। लेकिन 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 भाइयों यहाँ पे जो छह एक सौ अट्ठाईस वाला वेरिएंट है Narzo 30 5G का, वो आपको सोलह हजार रुपये में मिल रहा है, जबकि Poco M3 Pro 5G का चार चौसठ वाला वेरिएंट भी अवेलेबल है मार्केट के अंदर, जो कि चौदह हजार रुपये में मिल जाता है और हायर वेरिएंट वही सोलह हजार रुपये में मिलता है। तो ये एक डिफरेंस है। यदि मैं हायर वेरिएंट के हिसाब से आपको बताना चाहूँ, छह एक सौ अट्ठाईस वाले वेरिएंट के हिसाब से बताना चाहूँ, तो यहाँ पे भाई लीड करने वाला है Narzo 30 5G। लेकिन मिनिमम वेरिएंट अवेलेबिलिटी के हिसाब से मैं आपको बताना चाहूँ तो फिर Poco M3 Pro 5G भी वहां पे आपके लिए सफिशिएंट हो सकता है। लेकिन भाई यदि मैं आपको ओवरऑल बताना चाहूँ पूरा मेरा रिकमेंडेशन क्या रहने वाला है, यदि आपको लोअर वेरिएंट चाहिए तो भाई मैं बोलूंगा Poco M3 Pro 5G के जगह पे आप Realme 8 5G purchase कर लो। यदि हायर वेरिएंट परचेस करना है तो Narzo 30 5G best रहेगा आप लोगों के लिए। लेकिन लोअर वेरिएंट तलाश कर रहे हो, आपका पंद्रह हजार का ही बजट है, आप लोग सोलह हजार रुपये खर्च नहीं कर सकते हो, चौदह हजार के आसपास में खर्च करना चाहते हो तो उसके जगह Realme 8 5G purchase कर सकते हो। लेकिन अगर हायर वेरिएंट परचेस करने का ही है आपको तो फिर आप Narzo 30 5G के साथ में जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम है नहीं। और इस कंपैरिजन की विनर की जहां तक बात है भाई, हट जाता हूं थोड़ा सा टॉपिक से मैं, यहाँ पे विनर होने वाला है Narzo 30 5G। आप लोग भी अपना ओपिनियन बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि आपको क्या लगता है इनमें से कौन सा स्मार्टफोन आपके हिसाब से बेटर हो सकता था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। चलिए मिलते हैं अपने अगले टेक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।